नमस्कार दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं दो प्रकार के लड्डू बनाएंगे जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है दोस्तों सर्दियों के मौसम में। तो ज़रूर आप इस सर्दी में ये दो लड्डू बना के ट्राई कीजिएगा और ये बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं ये लड्डू, तो ट्राई करना बनता है दोस्तों। तो ये दो लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पर गुड़ की चाशनी तैयार करना पड़ेगा। तो चाशनी हमें गाढ़ी वाली तैयार करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर एक बड़ा चम्मच देसी घी का इस्तेमाल करेंगे और जब घी अच्छे से पिघल जाए तब हम यहाँ पर 300 ग्राम गुड़ ऐड करेंगे। तो गुड़ को मैं यहाँ पर फोड़ के लिया हूँ और हम यहाँ पर पैन में ऐड कर देंगे और उसके बाद हम गुड़ को घी में अच्छे से भूंजेंगे। जब तक अच्छी से सौंधी सौंधी खुशबू नहीं आती ना, तब तक ऐसे आपको चला चला कर गुड़ को भूनना है। तो कुछ देर बाद बहुत ही बढ़िया दोस्तों खुशबू आ रही है और उसके बाद हम गुड़ को पिघलाएंगे। तो पिघलाने के लिए मैं यहाँ पर पानी का इस्तेमाल किया हूँ। तो वन फोर कप हम यहाँ पर पानी का इस्तेमाल किए हैं और उसको बढ़िया से पिघला लेंगे गुड़ को। तो हमें यहाँ पर तीन मिनट तक इस सिरप को पकाना है दोस्तों और जब गाढ़ा हो जाए तब हमें इस सिरप को चेक करना है पानी में। तो ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा सिरप डाल दिया हूँ और उसके बाद मैं हाथों से इसको देखूंगा। ये देखिए दोस्तों, बिल्कुल हाथों में चिपक नहीं रहा है, उसको दबा भी रहा हूँ, बिल्कुल ये हाथ से चिपक नहीं रहा है। एकदम परफेक्ट हमारा लड्डू बनाने के लिए ये सिरप तैयार हो गया है। तो दोस्तों मैं यहाँ पर roastedmoongfali और daliya के लड्डू बनाने वाला हूँ। तो मैंने यहाँ पर जो मूंगफली रोस्टेड लिया हूँ वो एक कप है और daliya भी एक कप है दोस्तों। तो ये दोनों को मैं लड्डू बनाने वाला हूँ। बहुत ही टेस्टी और healthy laddu बनने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहले हम यहाँ पर daliya के लड्डू बनाएंगे। तो daliya को मैं दूसरे बर्तन में ट्रांसफ़र कर लिया हूँ और अब हम यहाँ पर गुड़ का सिरप ऐड करेंगे चार चम्मच। तो सिरप को ऐड करने के बाद चम्मच से हम यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर बहुत ही अच्छे से daliya का जो मिश्रण है, मतलब लड्डू का बनाने वाला, वो तैयार हो गया है। अब हम यहाँ पर हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे ताकि डो हमारे हाथों में चिपकेगा नहीं। उसके बाद हम थोड़ा सा डो लेंगे और उसको लड्डू का शेप दे देंगे। तो ये देखिए बहुत ही इजी दोस्तों बनके तैयार हो गया है daliya laddu. तो इसी प्रोसेस से हम यहाँ पर सारे daliya के लड्डू बना लेंगे। उसके बाद जो बचा हुआ है गुड़ का जो सिरप, उसको थोड़ा सा चला देंगे। उसके बाद हम यहाँ पर roastedmoongfali के दाने ऐड करेंगे। तो दाने को हम यहाँ पर ऐड कर दिए हैं दोस्तों और उसके बाद हम चम्मच से अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे।
तो बहुत ही आसानी से हमारा यहाँ पर roastedmoongfali के दाने गुड़ में अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब हम थोड़ा सा चम्मच को साफ़ कर लेंगे। उसके बाद हाथ में थोड़ा सा पानी लगा लेंगे ताकि हाथ में चिपकेगा नहीं डो। उसके बाद थोड़ा सा डो लीजिए और उसको लड्डू का शेप दे देंगे। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही झटपट बनके हमारे तैयार हो गए हैं दोनों लड्डू, roastedmoongfali के लड्डू और daliya के लड्डू। दोस्तों ये बहुत ही हेल्दी हैं दोस्तों, आप अपने बच्चों को ज़रूर इसको दीजिएगा, उनको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। और अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है वीडियो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसा वीडियो लाता रहता हूँ। तो दोस्तों मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।